om shanti. आज मीठे प्यारे अव्यक्त बाप दादा के महावाक्य हैं। ये मुरली है 30 जुलाई 2023, रिवाइज कोर्स है 25 मार्च 1995। मुरली का सार है ब्राह्मण जीवन का सबसे श्रेष्ठ खजाना संकल्प का खजाना। तो आज बाबा ने बच्चों के संकल्पों के खजाने को चेक किया। बाबा कहते हैं मैंने खजाने तो बच्चों को बहुत दिए हैं, लेकिन आज विशेष संकल्पों का खजाना देख रहे हैं कि बच्चों ने किस तरह से जमा किया है। क्योंकि बाबा ने समझाया कि जो संकल्पों का खजाना है वो ब्राह्मण जीवन का आधार है, और जो संकल्पों का खजाना है बहुत शक्तिशाली है। बाबा कहते संकल्प शक्ति इतनी पावरफुल है, एक ऑटोमेटिक रॉकेट से भी तीव्र गति वाला रॉकेट है। क्योंकि संकल्प से जहाँ पहुँचना चाहो वहाँ पहुँच सकते हो, चाहे बैठे हो चाहे कोई कर्म भी कर रहे हो, लेकिन संकल्प के खजाने से व शक्ति से जिस आत्मा के पास पहुँचना चाहो उसके पास अपने पहुँचने का अनुभव उसको करा सकते हो, खुद भी कर सकते हो। तो बाबा कहते ये है संकल्पों की शक्ति। तो आगे बाबा ने समझाया कि संकल्प शक्ति का ब्राह्मण जीवन में क्या रोल है, जो हमारे चार सब्जेक्ट्स हैं उनमें क्या रोल है। तो पहला सब्जेक्ट है जैसे योग। तो बाबा कहते हैं योग में संकल्प भी मदद करते हैं। आप यहाँ बैठे बैठे एक सेकंड में परम धाम पहुँच जाते हो, परम धाम की स्थिति का अनुभव करते हो। फिर संकल्प करते हो कि मैं श्रेष्ठ आत्मा हूँ, महान आत्मा हूँ, खुशनसीब आत्मा हूँ, तो अनुभूति भी वैसी होती है। जैसे संकल्प करते हैं बिंदु रूप हूँ, मैं फरिश्ता हूँ, तो ये अनुभव होना शुरू हो जाता है। इसी प्रकार ज्ञान के सब्जेक्ट में संकल्प का रोल क्या है। जैसे हमें ये ज्ञान मिला है कि मैं आत्मा हूँ, शरीर नहीं हूँ, ये संकल्प करते ना, तो सारा दिन मन बुद्धि को फिर शुद्ध संकल्प मिलते जाते हैं, मनन शक्ति हमारी चलती रहती है, शुद्ध संकल्प आते जाते हैं। तो ज्ञान के सब्जेक्ट में भी जो सुखद अनुभव कराया वो किसने कराया? संकल्प शक्ति ने। फिर उसी प्रकार है धारणा। धारणा में जैसे बाबा कहते कि तुम संकल्प करते हो कि मन बुद्धि को आज ये काम दे देते हैं कि मुझे आज सहन शक्ति धारण करनी है, आज इस पे वर्क करना है, तो हमारे संकल्प उसी हिसाब से चलेंगे कि आज मुझे सहनशील होकर के रहना है। तो धारणा कराने में भी संकल्पों का आधार है।
फिर सेवा जब हम करते हैं, चौथा सब्जेक्ट, तो सेवा के प्लान भी कैसे बनाते हैं, संकल्पों से ही हम अच्छे अच्छे संकल्पों से आ, सेवा के प्लान क्रिएट करते हैं। तो ये चारों ही सब्जेक्ट में हम बच्चों को आगे बढ़ाने का आधार क्या है, संकल्पों का खजाना। फिर आगे बाबा कहते हैं कि अगर आप अपने संकल्पों के खजाने को सही यूज़ कर रहे हैं तो आपकी स्थिति बहुत अच्छी रहेगी पूरा दिन। पर यदि संकल्पों का खजाना व्यर्थ जाता है तो उसकी रिजल्ट बहुत खराब है। तो बाबा ने सात प्रकार की रिजल्ट बताई, ठीक है। पहली रिजल्ट, आपकी स्थिति डाउन हो जाएगी, क्योंकि जैसा संकल्प होगा स्थिति को डाउन ले आएगा। और दूसरा बताया कि आपकी जो बुद्धि है, संकल्प चलाते चलाते, व्यर्थ संकल्प चलाते चलाते बुद्धि कमजोर हो जाएगी, ठीक है। बाबा ने तीसरा बताया कि उनकी निर्णय शक्ति भी ठीक नहीं होगी, वो निर्णय भी सही नहीं कर पाएंगे। और आगे बाबा ने बताया कि उनकी जो स्थिति है वो हमेशा कंफ्यूज्ड रहेगी, माना मूंझे हुए रहेंगे, क्या करूं क्या ना करूं, माना इस स्थिति में उनकी जो उलझन वाली स्थिति हमेशा रहेगी। फिर नेक्स्ट रिजल्ट क्या देखा बाबा ने कि व्यर्थ संकल्पों की गति बहुत बहुत फास्ट होने के कारण क्या होता है, आत्मा की कंट्रोलिंग पावर ही खो जाती है, मन आपे से बाहर हो जाते हैं, आपे से बाहर होके कुछ भी कर सकते हैं फिर, ठीक है। फिर क्या उसका रिजल्ट नेक्स्ट क्या होता है, खुशी गायब हो जाती है, मन उदास होता है, फिर जीने का कुछ आनंद भी नहीं आ रहा होता है। तो ये सब कारण है व्यर्थ संकल्प आने से जो आत्मा की स्थिति बन जाती है। नेक्स्ट बात बाबा समझाते हैं कि कई बार क्या होता है कि आत्मा की बुद्धि इस तरह से बंद हो जाती है तो उनको ये भी नहीं पता चल रहा होता है कि मेरी स्थिति व्यर्थ संकल्पों के कारण क्या बन गई है। मोटी मोटी बातें देख लेते हैं कि हाँ विकर्म नहीं किया, हाँ मैंने कोई गलती नहीं की, है ना। फिर चेक करते रहते हैं कि मेरी खुशी क्यों कम क्यों हो गई, उदासी क्यों आई, क्यों नहीं आज जीवन में मजा आ रहा है, मन क्यों नहीं लग रहा है, ऐसे ऊपर ऊपर चेक करते हैं। तो बाबा कहते हैं कि विकर्मों को देखते हैं, विकल्पों को देखते हैं, बड़ी बड़ी गलतियों को देखते हैं, लेकिन जो स्थिति डाउन हो रही है उसका कारण बनता है सूक्ष्म गलतियां। व्यर्थ संकल्प जो चलाती रहती हैं वो है सूक्ष्म गलतियां।
जिन पर आत्मा अक्सर करके ध्यान नहीं देती है। तो बाबा आगे अच्छी तरह अंतर स्पष्ट कर रहे हैं कि हमें वेस्ट का खाता भी देखना है, साथ में विकर्मों का खाता वो अलग है, लेकिन वेस्ट का खाता भी किस तरह बढ़ता है और हमारे जीवन की जो खुशी है, जो शक्ति है, किस तरह से गायब करता जाता है। तो बाबा ने एग्जाम्पल दिया कि जैसे शारीरिक रोग पहले बड़ा रूप नहीं लेता है, छोटी सी, जैसे मान लो छोटी सी फिंसी हो गई है ना, लेकिन फिंसी कब नासूर बन गई है ना, उसके पीरियड को हमने देखा, उसके बीच में क्या क्या हुआ। तो जब नज़रअंदाज कर दिया उस चीज़ को, तो जब वो बड़ा रूप आया तब देखा, लेकिन उसका कारण नहीं ढूंढा, तो फिर इतनी बड़ी समस्या सामने क्रिएट हो गई। तो बाबा एग्जाम्पल देते हैं कि मान लो कोई शारीरिक बीमारी है, तो जब उसका छोटा रूप है तो नहीं देखा है ना, लेकिन छोटे से बढ़ते बढ़ते बड़ा रूप जब हो जाता है तो बड़ा ही दिखाई देता है, छोटा रूप दिखाई नहीं देता। तो वैसे ही बाबा कहते व्यर्थ का खाता, गंवाने का खाता बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। पाप का खाता अलग है, लेकिन व्यर्थ खजाना जो गंवाते हैं है ना, चाहे वो समय का है, चाहे संकल्पों का है, चाहे शक्तियों का है, चाहे गुणों का, माना व्यर्थ में वेस्ट कर रहे हैं। तो बाबा कहते पाप तो स्पष्ट दिखता है कि पाप किया, तो महसूस भी कर लेते हैं कि हाँ आज ये किया तो खुशी गुम हुई, लेकिन जो व्यर्थ खजाने का खाता है उसकी चेकिंग कम होती है। ये विशेष अंडरलाइन करने वाली बात है, क्योंकि इसको आत्मा इतना ध्यान नहीं दे पाती है कि जो व्यर्थ है मेरे जीवन में क्या रोल अदा कर रहा है। ठीक है, तो बाबा क्या कह रहे हैं कि व्यर्थ गंवाने का जो खाता उसकी चेकिंग नहीं हो पाती है। तो बाबा कहते आप क्या सोच लेते हो कि चलो आज का दिन तो बीत ही गया, अच्छा ही हुआ, ऐसे गलती तो कुछ नहीं की। लेकिन बाबा कहते लेकिन ये चेक किया कि अपने संकल्प के श्रेष्ठ खजाने को जमा किया या व्यर्थ गंवाया। ये मेन क्वेश्चन है कि हमारे जो संकल्प थे कितना हमने समर्थ चलाए आज, या व्यर्थ में मन को बेलगाम छोड़ा तो कुछ भी सोचता रहा। तो बाबा कहते ये चेक करो, यदि जमा नहीं किया होगा तो खजाने का खाता क्या होगा, ना ही होगा ना, हम्म, बैलेंस क्या होगा, नीली होगा ना। अंदर समझ में आता भी है कि कुछ हम कर रहे हैं, लेकिन खाता चेक करो कि आज क्या क्या खजाना जमा किया। तो बाबा कहते ये चेक करना आता है, अपने आप से पूछो, अपना चेक कर बनो, दूसरों का नहीं। अक्सर होता क्या है, बाबा मुरलियों में कई बार कहते कि हम अपने तो बन जाते हैं वकील, दूसरों के बनते जज। तो बाबा ने खास कहा कि अपना खाता चेक करो, क्योंकि अपने को अंदर से देखना होता है और दूसरे को बाहर से देखना होता है। तो सहज क्या है, सहज क्या है? जो बाहर से दिख रहा है वो आसान है ना देखना। तो बाबा दादा कहते हैं कि विशेष श्रेष्ठ संकल्पों का खजाना जो है वो व्यर्थ बहुत बहुत जाता है, इसलिए इसको चेक करना। पता नहीं पड़ता है कि हम क्या कर रहे हैं, लेकिन व्यर्थ चला गया। तो बाबा कहते देखो कि व्यर्थ गया आज या समर्थ गया हमारे संकल्पों का खजाना, ये चेक करो। आगे बाबा डबल फॉरेनर्स से बात करते हैं और ब्रह्मा बाबा का एग्जाम्पल देते हैं। तो कहते हैं बाबा कि ब्रह्मा बाप को इकोनॉमी का अवतार कहते हैं। तो बाबा पूछते हैं कि आप सभी कौन हो फिर? आप भी तो मास्टर हो ना या नहीं हो? इकोनॉमी नहीं आती करनी, खर्चा करना आता है। तो बाबा डबल फॉरेनर्स के लिए कहते हैं कि वहाँ का जो लौकिक जीवन है उसका जो हिसाब किताब है वो क्या रखते हैं? कमाया और खर्चा किया, ख़त्म। बैंक बैलेंस बहुत कम रखते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं इसमें अब इकोनॉमी का अवतार बनना पड़ेगा। जो ब्राह्मण जीवन है, ब्राह्मण जीवन की जो संकल्पों की बाबा बात कर रहे हैं कि संकल्पों के खजाने को बढ़ाना है, तो बाबा कह रहे हैं कि यहाँ इकोनॉमी का अवतार बनना पड़ेगा। तो बाप दादा देख रहे थे कि इसमें ढीला छोड़ देते अपने को, हल्का छोड़ देते हैं। तो बाबा कहते हल्का नहीं छोड़ना है। कई सोचते हैं कि हाँ दो मिनट थी तो व्यर्थ संकल्प चला, फिर क्या हुआ? तो बाबा कहते नहीं, तो विशेष अटेंशन देना है कि क्या करना है संकल्पों की बचत। तो बाबा एग्जाम्पल देते हैं कि अगर स्थूल धन की भी थोड़ी बचत होती है, जैसे एग्जाम्पल दिया बाबा ने कि कोई बचत होगी धन की तो कितनी खुशी होती है कि मैंने इतना बचा लिया। तो अगर दस डॉलर या पाउंड खर्चा होना था और आपने एक पाउंड का खर्चा एक डॉलर उसमें बचा लिया, तो जो बचत की माना एक ही डॉलर की की तो भी कितनी खुशी है उसकी बचने की। तो बाबा के तो अपने संकल्पों के ऊपर कंट्रोल रखो। ये नहीं कहो कि बाबा चाहते तो नहीं थे, समझते तो हैं, लेकिन क्या करें। बाबा कहते ये कौन कहता है कि हाँ हो जाता है, क्या करें। तो बाबा कहते फिर क्या कहें, गुलाम कहें कि मालिक कहें आपको? मालिक के तो कंट्रोल में सब होता है। अगर मालिक को कोई धोखा दे दे तो मालिक है क्या वो? तो बाबा कहते तो कंट्रोलिंग पावर अपने अंदर देखो, चेक करो। एक तो बचत करो, वेस्ट के बजाय बेस्ट के खाते को बढ़ाओ, और दूसरा अगर बचत नहीं कर सकते तो बाबा ने दूसरा तरीका बताया, अगर बचत नहीं कर सकते हैं तो व्यर्थ को समर्थ संकल्पों में परिवर्तन कर लो। यदि कंट्रोल नहीं हो सकता है तो परिवर्तन तो कर ही सकते हो ना।
उसकी रफ्तार को जल्दी से चेंज करना है। बाबा कहते अगर संकल्पों की रफ्तार को चेंज नहीं किया तो व्यर्थ संकल्प चलाने की आदत पड़ जाएगी। फिर क्या एक घंटे को भी चेक करो तो एक घंटे में भी देखेंगे कि पाँच दस मिनट ही वेस्ट संकल्प आ रहे थे। तो बाबा कहते कि अगर बारह घंटे में पाँच पाँच जो मिनट वेस्ट आया उसको अगर बेस्ट बना दिया तो बाबा कहते कितनी बचत हो जाएगी और खुशी कितनी होगी। और जितना श्रेष्ठ संकल्पों का खाता जमा होता जाएगा उतना ही समय का खाता भी जमा होता जाएगा। नहीं तो बाबा कहते जैसे स्थूल धन में अगर जमा नहीं होता है तो समय पर धोखा मिल जाता है, है ना। हमारे पास धन नहीं है और ज़रूरत पड़ गई तो नहीं है तो धोखा मिल जाएगा। तो ऐसे यहाँ भी जब कोई बड़ी परीक्षा आती है तो मन और बुद्धि खाली खाली लगती है, शक्ति नहीं लगती है। कारण जीवन व्यर्थ संकल्पों में बीत रहा था। तो बाबा कहते तो क्या करना है, जमा करना सीखो। बाबा ने बार बार पक्का कराया, जमा करना सीखो, संकल्पों का खाता भरपूर कर दो। खाली खाली अनुभव नहीं होना चाहिए कि हम खाली हो गए, खाली खाली लग रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जितना खाता जमा होगा उसका चलन और चेहरा सदा ही भरपूर दिखाई देगा। तो बाबा कहते ऐसा भी नहीं कि आज देखो तो चेहरा बड़ा चमक रहा है और कल देखो तो उदासी की लहर है, ऐसे भी नहीं। सारा दिन में चेक करो आप कितने पोज बदलते हो, चेक करो। बाबा कहते बहुत पोज बदलते हैं, बाप दादा तो सबके पोज देखते हैं। कभी-कभी देखते हैं कि कई बच्चे कर्म करने में इतना टाइम नहीं लगाते हैं, लेकिन किए हुए कर्म के पश्चाताप में बहुत टाइम लगाते हैं। फिर कहते हैं कि तीन दिन हो गए हैं और खुशी गुम हो गई है। तो बाबा कहते क्यों खुशी गुम हो गई, कहाँ गई, कौन ले गया? खजाना तो आपका आपका है, लेकिन ले कौन गया? पश्चाताप करना बाबा कहते अच्छी चीज़ है, क्योंकि पश्चाताप परिवर्तन कराता है, लेकिन उसमें टाइम ज़्यादा नहीं लगाओ। पश्चाताप का रोना कर, करेंगे है ना, तो सारा सप्ताह रोते ही रहेंगे, है ना, उसके पश्चाताप की आग में रोते रहेंगे। पश्चाताप किया बहुत अच्छा, लेकिन पश्चाताप करना और प्राप्ति की खुशी लाना आगे के लिए सेकंड में निर्णय करो कि ये करना चाहिए और ये नहीं करना है। तो पहले सुनाया ना डॉट और नॉट, ये दोनों शब्द याद रखो। नॉट माना जो व्यर्थ की बातें उनको सोचना बंद कर दो, ना नहीं, हमने नहीं करना है, ना कर दो उन चीज़ों को, अंदर संकल्पों को आने ही मत दो। डॉट लगा दो, माना बिंदु लगा दो। तो बाबा कहते चार घंटा रोते रहे, चलो पानी नहीं आया, माना आंखों से बाहर पानी आंसू नहीं आए, अंदर तो रोते रहे ना। तो आधा घंटा पानी बहाया और चार घंटा मन से रोए, इतना पश्चाताप नहीं करो, ये बहुत है। पश्चाताप की भी कोई हद रखो। बाबा कहते कि डबल फॉरेनर्स की बाबा को एक विशेषता बहुत अच्छी लगती है, रोना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन एक विशेषता अच्छी लगती है, वो कौन सी है? सच्ची दिल पर साहिब राजी। तो सच बताने में डरेंगे नहीं, छिपाएंगे नहीं, तो सच्ची दिल है, इसके कारण बाप के डबल प्यार के पात्र हो। तो ये बहुत बड़ी विशेषता बुद्धि में हम सब अंडरलाइन करेंगे कि जो बाबा को प्यारी लगती है वो क्या है? सच्चे दिल पर साहिब राजी। तो हमें कभी भी अपनी कमी को बाबा से छिपाना नहीं है, जैसे बाबा चाहते हैं वो बता देनी है, ताकि बाबा उसको निकालने के लिए हमें युक्तियां बताते हैं। तो बाबा कहते तो सच्ची दिल रखी, साहेब को राजी कर लिया, लेकिन परिवर्तन भी फिर इतना जल्दी करना चाहिए। उसको बार बार अपने अंदर में वर्णन नहीं करो, ये हो गया, ये हो गया, मेरे से क्यों हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए था। बाबा कहते फिनिश, खत्म करो। आगे के लिए अटेंशन, जो हो गया सो हो गया, वो तो पास्ट हो गया, परंतु आगे के लिए अटेंशन। लेकिन कभी-कभी अटेंशन के बजाय टेंशन कर लेते हैं, वो नहीं करना है। तो बड़े ते बड़ा जस्टिस बनो। यहाँ भी चीफ जस्टिस होते हैं ना, तो आप तो कौन हो? चीफ जस्टिस के भी चीफ हो। अपने प्रति जल्दी से जल्दी जस्टिस करो, रॉन्ग राइट, रॉन्ग है तो नॉट और डॉट। ऐसा नहीं होता है, ऐसे होता है, ऐसे नहीं करते वैसे करते तो ऐसे होता। ऐसे गंवाने का खाता जमा करते हैं, कमाई खत्म हो जाती है, जमा जमा का खाता ही खत्म हो जाता है। सोचो लेकिन व्यर्थ नहीं, और बचा कर दिखाओ। एक घंटे में इतना बचाया, ये रिजल्ट दिखाओ। तो बाबा कहते ये बचत खुशी का अनुभव कराएगी। तो आगे बाबा बताते हैं कि जब संकल्प वेस्ट जाता है तो समय का भी इसमें संबंध जुड़ा हुआ है, माना समय भी वेस्ट अवश्य जाएगा। तो बाबा ने एग्जाम्पल दिया कि अगर आपको किसी पे क्रोध करना है तो मन में प्लान बनाएंगे कि ऐसे करूँगा, ऐसे बोलूँगा, ये अपने ये क्या अपने को समझता है, ऐसे प्लान चलेगा मन के अंदर। तो उतना पीरियड, उतना समय वेस्ट हो गया। कि जो बात मन में सोची है उसको कहने के लिए समय का वेट करेंगे, है ना। तो अगर संकल्प का खजाना वेस्ट जाता है तो समय का भी साथ साथ में जरूर जाता है। आगे मुरली के अंत में बाबा ने तीन बातों पे ध्यान खिंचवाया। बाबा कहते इकोनॉमी करो, एक नामी बनो और एकांतवासी बनो। बाबा कहते ज़्यादा बोल में नहीं आओ, एकांतवासी बनो। देखा जाता है जो बोल में सारा दिन आते हैं, कई पूरा दिन बोलते रहते ना, उनके संकल्प समय सब खजाने ज़्यादा वेस्ट होते हैं। एकांतवासी का डबल अर्थ है, सिर्फ बाहर का एकांत नहीं, लेकिन एक के अंत में खो जाना, है ना। दो बात, दो अर्थ हो गए ना, एक बाहर भी साइलेंस और अंदर में एक के अंत में खो जाना। नहीं तो सिर्फ बाहर ही एकांतवासी होंगे तो बोर हो जाएंगे, है ना। बाहर के एकांतवासी क्या हो जाते हैं, बोर, कहेंगे पता नहीं दिन कैसे बीतेगा। लेकिन एक बाप के अंत में खो जाओ, जैसे सागर के तले में चले जाओ तो कितना खजाना मिलता है, अंत में चले जाओ। अर्थात बाप से जो प्राप्तियां हुई है उनमें खो जाओ, सिर्फ ऊपर ऊपर लहरों में लहराना नहीं है, अंत में चले जाओ, खो जाओ, फिर देखो कितना मजा आता है। तो बाबा कहते सर्व खजानों में इकोनॉमी करो और एक बाप दूसरा ना कोई, एक नामी माना एक बाप दूसरा ना कोई। ऐसी स्थिति में रहने वाले अपने सर्व खजानों को जमा कर सकते हैं, नहीं तो जमा नहीं कर सकते। तो बाबा कहते इकोनॉमी करना जानते हो ना। तो बाबा ने ब्रह्मा बाबा का एग्जाम्पल भी दिया कि इकोनॉमी का अवतार बनो, उनकी तरह फॉलो फादर करो। आगे बाबा ने दादियों से बात की तो बाबा ने दादियों को टाइटल दिया कि आप सब हो सफलता के सितारे और ये ब्राह्मण परिवार है तारामंडल और आप इसमें चमकते हुए सफलता के लकी स्टार्स हो। और आगे वरदान में बाबा ने कहा, खुशी के खजाने से अनेक आत्माओं को मालामाल करने वाले खुशनसीब आत्मा बनो। बाबा ने वरदान दिया कि आप खुशनसीब आत्माएं हो। बाबा कहते इस समय संसार में सब कुछ वस्तुएं उपलब्ध हैं, लेकिन खुशी के सब भिखारी है और आपके पास खुशियों का खजाना है और वैरायटी खुशियों का खजाना आपके पास है। तो बाबा कहते आप स्वयं के प्रति भी यूज़ करो और वो खजाना बांटते भी जाओ, आत्मा को माला माल करते जाओ, उनको खुशी बांटो, तभी कहेंगे खुशनसीब आत्मा। और अंत में स्लोगन में कहा, अन्य आत्माओं के व्यर्थ भाव को श्रेष्ठ भाव में परिवर्तन कर देना ही सच्ची सेवा है।
बहुत सुंदर स्लोगन में बाबा ने समझानी दी कि अन्य आत्माओं के जो व्यर्थ भाव हैं तो उनको हमने क्या करना, श्रेष्ठ भाव में परिवर्तित है ना। वो कैसे होगा? जितना जितना हमारे चित्त पर हर आत्मा की विशेषता समाई होगी, हर आत्मा के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना होगी, माना पॉजिटिविटी होगी, तो हम किसी की नेगेटिविटी को सोच भी नहीं सकते। तभी हम अन्य आत्माओं के व्यर्थ भाव को बदल सकते हैं और सच्ची सेवा का सबूत दे सकते हैं। ओम शांति।